Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो वृषभ यानी कि Taurus के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि ये वीडियो है वृषभ के अप्रैल मई जून त्रिमासिक राशिफल का। मेरे चैनल पर वैसे भी मासिक राशिफल आते रहते हैं, तो इसमें मैं बहुत विस्तृत रूप से नहीं बताऊंगा, लेकिन संक्षिप्त रूप से क्या क्या महत्वपूर्ण बदलाव इन 3 महीनों में होंगे ग्रहों की स्थिति में, और ग्रहों की उस बदलाव से आपके जीवन पर क्या क्या प्रभाव पड़ेगा, इन सब चीज़ों पे मैं चर्चा करूंगा। ये जो 3 महीने हैं बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं सभी के लिए, क्योंकि इस 3 महीने में बहुत कुछ होगा। सूर्य उच्च के होंगे, मंगल नीच के हो जाएंगे, बुध लंबे समय तक वक्री रहेंगे, गुरु देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन, और जून तक आते आते शनि महाराज वक्री हो जाएंगे। तो देखिए इस 3 महीने में कितना कुछ हो रहा है। तो इन सारे बदलावों से आपके जीवन में अवश्य बहुत इन्फ्लुएंस पड़ेगा, और ये जो मेरा राशिफल है इन्हीं सब चीज़ों पर आधारित होगा। कहाँ से देखिए राशिफल, मैं कई बार समझा चुका हूँ कि टेक्निकली लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। राशिफल केवल सामान्य विश्लेषण होते हैं और गोचर आधारित होते हैं। अगर आपको अपना लग्न पता है वहाँ से देखेंगे, बहुत रिलेटेबल और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जिनको अपना लग्न नहीं पता वो चंद्र राशि से भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं वृषभ के लिए आने वाले इस 3 महीने के त्रिमासिक राशिफल का। शुरुआत अप्रैल से ही करते हैं। अप्रैल बहुत सकारात्मक दिख रहा है आपके लिए। कारण क्या है कि लग्न के स्वामी पहले 6 तारीख तक तो 12वें घर में बने रहेंगे। लग्न के स्वामी आपके शुक्र हैं, उनका 12वें घर में होना अच्छा ही प्रभाव देता है, क्योंकि वह एक मात्र ग्रह हैं जो 12वें घर में बहुत कुछ आपको देकर जाते हैं, और उसके बाद भी वो लग्न में ही आ जाएंगे। लग्न के स्वामी लग्न में आ रहे हैं, यानी कि राजयोग बनेगा, लग्न और स्ट्रांग होगा। और क्योंकि वो छठे भाव के भी स्वामी हैं तो जीवन की रुकावटें दूर होंगी और कोई कानूनी कार्रवाई अटक रही थी आपकी, उसमें मदद मिलेगी। इस महीने के अंत में बुध वक्री हो रहे हैं और कुछ लंबे समय के लिए होंगे, तो 12वें घर में लंबे समय तक वक्री रहना बुध का आपके लिए मिले जुले से प्रभाव देगा, आपके खर्चे बढ़ेंगे। तो इस महीने खर्चों पर कंट्रोल करना शुरू कर दीजिएगा। लेकिन अगर आप बाहर से संबंधित कुछ कार्य करते हैं तो ये महीना बहुत अच्छा है आपके लिए। आपको बाहर से अत्यधिक धन मिल सकता है। अगर आप बाहर जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, बाहर से संबंधित जॉब या बिजनेस करते हैं, तो आपके लिए महीना बहुत अच्छा रहने वाला है। क्यों? क्योंकि बुध धन स्थान के स्वामी है और 12वें में जब वो वक्री होंगे तो अचानक से अपना प्रभाव अच्छा देना शुरू कर देंगे। राहु भी 12वें में रहेंगे। राहु अपने आप में फॉरेन के कारक है, इसलिए बाहर से संबंधित कार्यों में आपको बहुत सफलता इस महीने में मिलने वाली है। महीने के मध्य में यानी कि 14 अप्रैल को सूर्य का राशि परिवर्तन हो रहा है और सूर्य उच्च के हो जाएंगे 12वें घर में। अब उच्च के तो हो रहे हैं लेकिन 12वें घर में हो रहे हैं, जहां पे सूर्य का प्रभाव बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन फिर भी क्योंकि वो आपके एक केंद्र के स्वामी हैं, चौथे भाव के स्वामी हैं, जो प्रॉपर्टी के लिए देखा जाता है, तो अगर आप प्रॉपर्टी खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो ये सूर्य का जो राशि परिवर्तन है वो आपको अच्छा प्रभाव देकर जा सकता है। क्योंकि सूर्य की बात कर रहे हैं तो अगर आपका कोई सरकारी कार्य अटक रहा था उस पर खर्चा हो सकता है इस महीने, लेकिन वो सरकारी कार्य आपका पूरा हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। सरकारी कार्यों के कारण इस महीने खर्चे थोड़े आपके बढ़ते हुए दिख भी रहे हैं। घर से संबंधित भी कुछ खर्चे आपके, यानी कि कंस्ट्रक्शन आदि या मरम्मत आदि पर इस महीने कुछ खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं। मंगल इस पूरे महीने आपके दूसरे भाव में बने रहेंगे और मंगल क्योंकि आपके लिए दोबारा 12वें घर के स्वामी हैं, तो ये भी बता रहा है कि ये महीना फॉरेन रिलेटेड आपको बहुत कुछ प्राप्त होने वाला है। यानी कि कुछ जिनका कुछ भी देश के बाहर से संबंध है कार्य में, जो कि आजकल बहुत लोगों का होता है, अगर आप MNC में भी काम करते हैं तो कहीं ना कहीं फॉरेन रिलेशन आ जाता है, तो उनके लिए महीना बहुत अच्छा है। जो लोग बाहर जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए भी महीना बहुत अच्छा है, क्योंकि अर्थ त्रिकोण में बैठे हैं मंगल जो आपके 12वें घर के स्वामी हैं, और मंगल क्योंकि सप्तम के भी स्वामी हैं और धनस्थान में बैठे रहेंगे, यानी कि जो लोग बिजनेस करते हैं ओवरऑल उनके लिए भी महीना बहुत अच्छा रहेगा। इस महीने या कहिए कि इस पूरे साल का जो सबसे महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन होने वाला है वो है बृहस्पति का राशि परिवर्तन। देव गुरु बृहस्पति 22 अप्रैल 2023 को मेष में प्रवेश कर जाएंगे और विपरीत राजयोग बनाएंगे। विपरीत राजयोग क्यों? क्योंकि अष्टम के स्वामी हैं और 12वें में जा रहे हैं और गुरु चांडाल योग भी बना रहे हैं। अब देखिए 12वां भाव कितना एक्टिवेट है। लाभ स्थान के स्वामी 12वें में होंगे बुध, 8वें के स्वामी 12वें में बृहस्पति, गुरु चांडाल योग 12वें में, राहु 12वें में, बृहस्पति 12वें में। तो एक बात तो कंफर्म है, अगर आप बाहर जॉब ढूंढना चाहते हैं, स्टडी करना चाहते हैं, परमानेंट सेटलमेंट करना चाहते हैं, पीआर लेना चाहते हैं, बिजनेस अपना एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, जहां पे भी फॉरेन कनेक्शन आ गया, फॉरेन रिलेटेड कुछ आ गया, उन सब चीज़ों के लिए यहाँ से जो समय स्टार्ट हो रहा है आने वाले कुछ महीनों का बहुत महत्वपूर्ण और बहुत अच्छा रहेगा। इन सभी कार्यों में आपको सफलता अवश्य मिलना स्टार्ट होगी।
ध्यान इस महीने क्या रखना है, क्योंकि 12वां भाव इतना एक्टिवेट हो रहा है तो सेहत अचानक से बिगड़ सकती है, सेहत पर खर्चा अचानक से हो सकता है और ओवरऑल भी आपका खर्चा, आपके एक्सपेंसेस बढ़ेंगे, क्योंकि सूर्य चौथे भाव के स्वामी है और 12वें में चले जाएंगे तो जैसा मैंने कहा अचानक से मरम्मत पर भी खर्चा हो सकता है और कहीं ना कहीं छोटे मोटे एक्सीडेंट भी आपके इस महीने हो सकते हैं। वक्री बुध 12वें में रहेंगे तो स्लीप डिसऑर्डर्स भी आपको इस महीने काफ़ी तंग करेंगे। मई की बात कर लेते हैं। मई का महीना भी बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन आपके लिए लेकर आएगा। शुक्र जो लग्न के स्वामी है, महीने के शुरुआत में ही 2 तारीख को ही राशि परिवर्तन कर लेंगे और धन स्थान में चले जाएंगे। लग्न के स्वामी का धन स्थान में जाना अपने आप में धन योग बनाता है। वहां पे क्योंकि उनको मंगल का साथ 10 दिन के लिए मिलेगा, तो ये जो शुक्र मंगल का योग है ये भी धन के लिए बहुत अच्छा होता है, इनकम के रिसोर्सेज बढ़ाने के लिए, सोर्सेज बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा होता है। जैसे ही शुक्र का परिवर्तन होगा, शुक्र शनि से त्रिकोण में आ जाएंगे। जब भी हम गोचर देखते हैं तो जब कोई ग्रह किसी से केंद्र में जाता है, त्रिकोण में जाता है, क्या एक्सेस बन रही है उनकी बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है। स्पेशली जब त्रिकोण में कोई ग्रह आता है तो प्रभाव डालता है, क्योंकि शनि आपके लिए योग कारक ग्रह है और लग्न के स्वामी से त्रिकोण में आ जाएंगे तो ये जो महीना है शुक्र के राशि परिवर्तन के बारे में के बाद में स्पेशली आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट लेकर आएगा। योग कारक से त्रिकोण में आना यानी कि आपकी रुकावटें दूर होना शुरू हो जाएंगी, आपके काम बढ़ना शुरू हो जाएंगे। और वैसे भी जब शनि शुक्र अगर त्रिकोण में आते हैं और लग्न से उनका संबंध अच्छा होता है, जो कि आपके लिए दोनों का ही है, तो वो शुभता ही देते हैं, पैसा अचानक से बढ़ाते हैं। ये महीना वह है जब बृहस्पति अपने 12वें घर में बैठने के प्रभाव पूरी तरह से देना शुरू कर देंगे, क्योंकि 22 अप्रैल को राशि परिवर्तन होगा तो प्रभाव उसके मई में ज़्यादा दिखेंगे, क्योंकि अंत में हुआ था। तो विपरीत राजयोग बना रहे हैं वो, तो ये महीना कहीं ना कहीं आपके लिए रुकावटें दूर करने का ही है, क्योंकि शनि शुक्र का जो मैंने कहा त्रिकोण में आना एक दूसरे से, योग कारक ग्रह का त्रिकोण लग्न के स्वामी से आना, और ये बृहस्पति का जो विपरीत राजयोग बनना, यानी कि रुकावटें आपकी इस महीने बहुत दूर होंगी। बुध भी 16 तारीख को दोबारा मार्गी हो जाएंगे, ये भी आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छा प्रभाव देगा, क्योंकि वो जो मेंटली थोड़ी डिस्टर्बेंस चल रही थी, हेल्थ प्रॉब्लम्स आ रही थी, वो अब मई के मध्य तक आते आते दूर होना शुरू हो जाएंगी। सूर्य महाराज का राशि परिवर्तन हर महीने की तरह होता है, तो इस महीने भी होगा और वो 15 मई को आपके लग्न में ही आकर स्थापित हो जाएंगे। अब देखिए आपका जो 12वां भाव है वो इतना एक्टिवेटेड है, और क्योंकि यहाँ पर हम सूर्य की बात कर रहे हैं जो आपके लिए चौथे भाव के स्वामी हैं, तो ये महीना उनके लिए बहुत अच्छा है जो विदेश में सेटलमेंट के लिए ट्राई कर रहे थे और जिनको प्रॉब्लम्स आ रही थी। प्रॉब्लम्स यानी कि उनकी फाइल एक दो बार रिजेक्ट हो चुकी है, कुछ ना कुछ उसमें इश्यूज आ रहे हैं, उनके लिए ये महीना 15 मई के बाद बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। उनको अपने उस संबंध में, इमिग्रेशन के संबंध में कुछ ना कुछ सफलता मिल सकती है।
मंगल का राशि परिवर्तन भी इस महीने होने वाला है और वो 10 मई को होगा और वह तीसरे भाव में जाकर नीच के हो जाएंगे क्योंकि कर्क राशि में चले जाएंगे। तो ये समय थोड़ा अप एंड डाउन लेकर आ सकता है। भाई बहनों के साथ संबंध बिगड़ सकते हैं, कम्युनिकेशन पर बहुत कंट्रोल रखिएगा। और इसके साथ ही यदि यात्रा आप बहुत करते हैं, छोटी मोटी यात्रा हो या लंबी दूरी की यात्रा हो, वाहन बहुत ध्यान से चलाइएगा। आपको इस महीने ध्यान किन चीज़ों का रखना है? सबसे पहले खर्चे इस महीने भी बढ़ेंगे जो अप्रैल में बढ़ते हुए आ रहे थे। इस महीने आपका कई लोगों से वाद विवाद हो सकता है, तो अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना है। और गले के रोग बहुत तंग करेंगे, आंखों के रोग बहुत तंग करेंगे। इस महीने डेंटिस्ट के चक्कर भी आपके लग सकते हैं और लालच बढ़ने के कारण कुछ ऐसे कार्यों में अपने हाथ डालेंगे जो आपको ना केवल पैसे का नुकसान बल्कि आपके इमेज को भी नुकसान दे सकता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए। जून की बात कर लेते हैं। जून भी बहुत बड़ा एक परिवर्तन आपके लिए लेके आने वाला है। वह परिवर्तन होगा शनि महाराज का वक्री होना। सरल भाषा में शनि महाराज उल्टे चलने लगेंगे, रेट्रोग्रेड हो जाएंगे और ये 17 जून 2023 को होगा और नवंबर तक शनि महाराज वक्री रहेंगे। अपनी ही राशि में बैठे हैं, आपके लिए योग कारक है, 10वें स्थान में बैठे हैं, तो वो और स्ट्रांग हो जाएंगे। कोई भी ग्रह जब वक्री होता है तो और स्ट्रांग हो जाता है। अच्छा और बुरा नहीं कह रहा मैं, स्ट्रांग हो जाता है। ये समझना पड़ेगा आपको। टेक्निकलिटीज जो होती हैं, एक होता है स्ट्रांग, एक होता है पॉजिटिव और नेगेटिव, तो दोनों में फर्क होता है। कोई भी ग्रह वक्री होता है वो स्ट्रांग हो जाता है, क्योंकि आपके लिए शनि महाराज एक अच्छे ग्रह हैं और अच्छी पोजीशन में बैठे हैं, तो आपके लिए पॉजिटिव रिजल्ट शनि महाराज के वक्री होने के कारण आएगा। कार्य स्थान में वक्री हो रहे हैं, अचानक से कार्य स्थान में सफलता मिल सकती है, नई जॉब मिल सकती है, प्रमोशन दिला सकते हैं। और यदि आपकी कुंडली में शनिदेव थोड़े से अच्छे बैठे हैं अपनी कुंडली में, तो ये समय आपके कार्य क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा होगा। लेकिन अगर आपकी अपनी कुंडली में शनिदेव वीक है, लग्न के स्वामी वीक हैं, तो यहाँ पे थोड़ा नकारात्मक प्रभाव भी आपके कार्य क्षेत्र में देखा जा सकता है। ये वो समय है जब शनिदेव आपको अचानक से प्रॉपर्टी भी दिलवा सकते हैं, क्योंकि चौथे स्थान पर दृष्टि डाल रहे हैं। और अगर जिनकी शादी नहीं हो रही थी बहुत लंबे समय से, जिन्होंने पूरा गिव अप कर दिया था कि अब शादी करनी ही नहीं है क्योंकि मैच ही नहीं मिलता, क्योंकि वक्री शनि की सप्तम भाव पर भी दृष्टि रहेगी, अचानक से शादी के संबंध में भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। अगर कोई प्रॉपर्टी बेचना भी चाहते हैं तो उसके लिए भी जो महीना है जून का, स्पेशली 17 जून के बाद का, बहुत अच्छा रहेगा। सूर्य का राशि परिवर्तन भी 15 जून को होगा और वो आपके धन स्थान में आकर बैठ जाएंगे, क्योंकि सूर्य चौथे घर के स्वामी हैं और लाभ स्थान, अपने से लाभ स्थान में जा रहे हैं, यानी कि चौथे भाव से 11वें में जा रहे हैं, लग्न से दूसरे में आ रहे हैं। तो जैसा मैंने अभी शनि के राशि परिवर्तन, शनि के वक्री होने से कहा, और ये सूर्य का राशि परिवर्तन भी यही बता रहा है कि प्रॉपर्टी से इस महीने आपको लाभ मिल सकता है, वो प्रॉपर्टी बेच के हो या प्रॉपर्टी लीज पे देकर या रेंट पे देकर हो।
क्योंकि सूर्य की बात कर रहे हैं तो अगर प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ कानूनी अड़चनें आ रही थी वो भी आपकी इस महीने में दूर हो सकती हैं। शुक्र मई के अंत में ही राशि परिवर्तन कर गए होंगे या कर जाएंगे और जून में उनका प्रभाव पूरा कर्क का आएगा, यानी कि आपके लग्न से तीसरे भाव का। क्योंकि लग्न के स्वामी तीसरे में आ रहे हैं तो आपके अंदर पराक्रम बढ़ेगा, साहस बढ़ेगा, कुछ नया सीखने की चेष्टा बढ़ेगी और आपकी कई इच्छाएं भी इस महीने में पूरी होंगी। नया रिलेशनशिप भी आपका शुक्र के राशि परिवर्तन के आसपास स्टार्ट हो सकता है। अब बुध इस महीने 2 बार राशि परिवर्तन करेंगे। पहले 6 तारीख को लग्न में आ जाएंगे, क्योंकि धनस्थान के स्वामी हैं तो अपने आप में ये धन योग अच्छा बन रहा है, और उसके बाद वो दूसरे स्थान में चले जाएंगे यानी कि अपनी ही राशि में, और ये भी बहुत स्ट्रांग धन योग बन रहा है। तो बुध का ये जो राशि परिवर्तन होगा 6 तारीख से, ये धन के लिए अच्छा होगा और स्टूडेंट्स के लिए अच्छा होगा, क्योंकि जब बुध वक्री चल रहे थे तो स्टूडेंट्स पर कुछ नकारात्मक प्रभाव आया होगा या आएगा। तो अब जब जून में बुध दोबारा अपनी सेम पोजीशन में आएंगे तो स्टूडेंट्स के लिए अच्छा प्रभाव अवश्य देंगे। नीच के मंगल का आपके लग्न के स्वामी शुक्र के साथ मिलन भी इस महीने पूरा प्रभाव से देखा जाएगा, क्योंकि जैसा मैंने कहा शुक्र महीने के अंत में, मई के अंत में कर्क में आ जाएंगे, तो उनका पूरा प्रभाव जून में ज़्यादा देखने को मिलेगा। और वो क्योंकि लग्न के स्वामी शुक्र हैं और नीच के मंगल के साथ हैं, तो यहाँ पे थोड़ी मुश्किलें आपकी बढ़ सकती हैं, सेहत थोड़ी बिगड़ सकती है और वाद विवाद आपके कुछ लोगों से हो सकते हैं। इस महीने ध्यान किस चीज़ का देना है आपको जून में? सबसे पहला, कार्यक्षेत्र में उलझना नहीं है लोगों से, अपने कम्युनिकेशन पर बहुत ध्यान देना है। अगर थायराइड की प्रॉब्लम है तो बहुत ध्यान देना है, और किसी भी लुभावने ऑफर से आपको इस महीने पूरी तरह से अपने आप को दूर रखना। उपाय की बात करते हैं, आपको 4 सरल उपाय करने हैं। सबसे पहला, ओम शुक्राय नमः सरल मंत्र है, इसका 108 बार जाप करना है। दुर्गा चालीसा का 5 बार पाठ करना है। तीसरा उपाय है दुर्गा चालीसा की कुछ पुस्तकें दान करनी है। और चौथा उपाय यह है कि किसी भी देवी मंदिर में चीनी और दूध का दान करना है। ये उपाय कब करने हैं? अप्रैल के शुरुआती भाग में ही ये उपाय कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, या जब भी वीडियो देखते हैं, कुछ लोग वीडियो लेट भी देखेंगे, तो जब भी वीडियो देखते हैं तो उसके अगले दिन या जब भी आपको समय मिले और आप कंफर्टेबल हो, आप इस उपाय को कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।